Welcome friend, yukti ias के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर मैं अमर अरविंद आप सभी लोगों का तहे दिल से स्वागत करता हूं। उम्मीद करता हूं आप लोग बेहतर तरीके से अपनी तैयारी कर रहे होंगे। yukti ias के द्वारा जो ऑनलाइन टेस्ट कराया गया था ऐप पर और वेबसाइट दोनों दोनों जगह, उसी का स्कॉलरशिप चला चला स्कॉलरशिप से संबंधित जो एनालिसिस वीडियो है वो अब ये ज्योग्राफी का सेगमेंट आज है, उस पर बात करेंगे हम लोग। उसमें क्या महत्वपूर्ण, उससे पहले आप लोगों को पॉलिटी, हिस्ट्री, करंट अफेयर्स और मिसलिनियस आपका वीडियो एनालिसिस हो गया। अभी तक जिन्होंने नहीं देखा है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, देखिए, सारे वीडियो प्लेलिस्ट में बने हुए हैं। और जो भी अपनी तैयारी है उसके उसको अपने एनालाइज कीजिए, आप लोग किस तरीके से तैयारी कर रहे हैं। उससे पहले जो भी इस चैनल पर नए हैं, चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब कर ले यूट्यूब चैनल को, ताकि सारे नोटिफिकेशन आप तक जल्द से जल्द पहुंचे। हमारे जो पुराने मित्र हैं, पुराने व्यूअर हैं, पुराने स्टूडेंट हैं, वो चैनल को शेयर भी कीजिए ताकि और भी लोग हमसे जुड़ सके। हमसे जुड़ने का और भी माध्यम है, जैसे आप दिए गए नंबर से कांटेक्ट कर सकते हैं। कोई भी प्रॉब्लम हो ट्वेंटी फोर इंटू सेवन आप लोग हमसे कांटेक्ट हो सकते हैं, व्हाट्सएप कर सकते हैं, ताकि अपनी जो भी समस्या है उसको दूर कर सकते हैं। साथ ही साथ वेबसाइट से आप जुड़ सकते हैं। आप गूगल पर जाके W W dot yukti I S dot com dot in आप टाइप कीजिए, हमें वहाँ पाइएगा। साथ ही साथ आप प्ले स्टोर से हमारे ऐप भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। ऐप पर जो yukti ias टाइप करना है आप वहाँ हमें वहाँ पाइएगा। साथ ही आप टेलीग्राम से जुड़ते हैं, टेलीग्राम पर क्विज़ चलाया जाता है, डेली क्विज़ चलाया जाता है विभिन्न टाइम पीरियड पर। वो सुबह सात ए एम से लेकर टेन ए एम तक है, विभिन्न सेगमेंट में विभिन्न टाइम टेबल पर बनाया गया है। उस पर आप जुड़ के वहाँ टेलीग्राम पर चैनल से और विभिन्न जो प्रश्न पूछे जाते हैं उससे आपको देकर अपना एनालिसिस कर सकते हैं। और प्रश्न का स्तर थ्री स्टार होता है, थ्री स्टार से फाइव स्टार तक होता है। ये प्रश्न पूछे जाते हैं इस टेलीग्राम चैनल पर। इस इससे हम लोग जुड़िए, आप जितने भी लोग जुड़िएगा आप लोगों को बेनिफिट होगा। यहाँ पर बे, बेस्ट जो स्टूडेंट फैकल्टी है उसको लाया गया है, जो एग्ज़ाम के इंटरव्यू लेवल तक पहुँचे हैं, bpsc के इंटरव्यू लेवल तक पहुँचे हुए हैं या पास आउट हैं, उन लोगों को यहाँ शामिल किया गया। उनके गाइडलाइंस में सारे कार्य किए जा रहे हैं। मैं खुद इस पर विशेष रूप से मार्गदर्शन कर रहा हूँ। जो लोग मुझे जानते हैं वो उनको पता है कि किस रूप से मैं मार्गदर्शन कर रहा हूँ। तो चलिए बिना लेट किए हुए आगे बढ़ते हैं। तो पहला प्रश्न ज्योग्राफी में क्या था आप लोगों को, 46 नंबर से आप लोगों को ज्योग्राफी स्टार्ट हुआ था। 46 से लेकर आपको 60 नंबर तक ज्योग्राफी था। तो चलिए देखते हैं इसमें पहला क्या है प्रश्न है। पहला प्रश्न है आप लोगों को, भारत निम्नलिखित में कितने देशों के साथ अपनी स्थलीय सीमा साझा करता है। तो यहाँ पर सबसे पहले आप लोगों को ये ध्यान रखना है, तो भारत से संबंधित जो भी है आप लोगों को या तो समुद्री सीमा आपसे पूछ सकता है या तो अंतर्राष्ट्रीय सीमा पूछ सकता है, तो अंतर्राष्ट्रीय सीमा इंटरनेशनल बॉर्डर साझा करता है, या तो पूरी तरह स्थलीय सीमा पूछेगा आपसे, तो या तो फिर आपको ब्लू लेवल ब्लू लेवल जो होता है समुद्री स्थल का ब्लू लेवल, वो आपको यहाँ से प्रश्न पूछ सकता है। इस प्रकार से आप लोगों को प्रश्न पूछ सकता है, तो आप लोग ध्यान रखिए। अगर एक प्रश्न यहाँ से बना है तो आपको इसके विभिन्न डायग्राम को भी याद रखना चाहिए कि यहाँ से कौन-कौन से और प्रश्न बन सकते हैं। इन सब प्रश्नों को हल्के में न ले, क्योंकि यहाँ पर कुछ ट्रिकी प्रश्न होता है। हो सकता है कि यहाँ से प्रश्न आपको स्थलीय और प्लस समुद्री दोनों पूछ सकता है। तो ऐसे कौन से ऐसे देश हैं जो भारत से स्थलीय और समुद्री दोनों, दोनों सीमाओं को साझा करता है, तो इस प्रकार के भी प्रश्न पूछे जा सकते हैं। तो इस प्रकार के ट्रिकी प्रश्न को आप लोग ध्यान रखिएगा। अगर ये सब गलती होता है, ये सब गलती किसी भी रूप से नहीं होना चाहिए एग्जाम हॉल में। अगर गलती होता है तो आपको आपके सिलेक्शन को कम कर, उसके दर को कम करता जाता है। तो ये सब ध्यान रखिएगा। ईजी प्रश्न लगता है, यह जो भी प्रश्न आपको पूछे जाते हैं दोनों बाईलिंगुअल है, हिंदी इंग्लिश दोनों है, तो दोनों स्टूडेंट हमसे जुड़ सकते हैं। और एक्सप्लेनेशन सभी लोग जानते हैं कि हिंदी में किया जाता है और इंग्लिश वाले थोड़ा कोऑपरेट कीजिए, तो क्योंकि दोनों को एक्सप्लेनेशन किया जाए तो थोड़ा सा आप लोगों को लेट हो जाएगा, वीडियो लंबा हो जाता है। तो चलिए पहला प्रश्न में आप देखते हैं, पहला छः है, दूसरा सात है, तीसरा आठ देश साझा करता है, ऑप्शन डी नौ देश, उपरोक्त में से कोई नहीं, उपरोक्त में से एक साथ। इस प्रश्न ऑप्शन ई का सबसे बड़ी खासियत यह है, जब तक आप किसी प्रश्न का हंड्रेड परसेंट श्योर नहीं है तो आप श्योरिटी के साथ किसी प्रश्न का उत्तर नहीं दे सकते हैं। इसलिए इस ऑप्शन ई को ध्यान से देखिएगा, पढ़िएगा कि किस प्रकार से प्रश्न के ऑप्शन दिए हुए। तो भारत अपने अंतर्राष्ट्रीय सीमा के साथ कितने देशों के साथ साझा करता है? वो नौ देशों के साथ साझा करता है। नाइन देश ऐसा है जिसके साथ वो साझा करता है। जबकि जबकि स्थलीय सीमा सात देशों के साथ, जिसमें उत्तर पश्चिम, उत्तर पश्चिम पाकिस्तान। आपको देखिए यहाँ प्रश्न दो प्रकार से यहाँ मिलते हैं, सात भी दिया हुआ नौ भी दिया हुआ, तो कन्फ्यूजन यहाँ इस रूप से होगा। तो इस प्रकार से आप देखिए किस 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 किसके साथ सीमा साझा करता है, पाकिस्तान, अफगानिस्तान, उत्तर में चीन, नेपाल, भूटान, पूर्व म्यांमार, बांग्लादेश के साथ अपनी सीमा साझा करता है, सात देशों के साथ साझा करता है, जबकि अंतर्राष्ट्रीय सीमा नौ देशों के साथ साझा करता है। तो आप लोग देखिए यहाँ कन्फ्यूजन मत होइएगा। अभी मैं इसी की बात कर रहा था, अंतर्राष्ट्रीय सीमा कितने देशों के साथ साझा करता है, तो वो ब्लू, ब्लू लेवल वाटर भी होता है, इसलिए इसकी बात की गई थी। जबकि स्थलीय सीमा सात, जैसे मालदीव आपको आएगा, श्रीलंका आएगा, तो श्रीलंका दो राष्ट्र ऐसे ही बढ़ जाएगा, तो इसलिए आप इस प्रकार से देखिएगा। चलिए नेक्स्ट आप देखते हैं। नेक्स्ट आपको आप लोगों को सबसे पहले आप लोग जान रहे हैं, हमारा, हमारा साथ दीजिए। yukti ias का वेबसाइट पर आप जाके विजिट कीजिए, और वहाँ बहुत सी चीज़ें आप लोगों को उपलब्ध है। जैसे आप लोग पीआईबी डेली, वहाँ इंपॉर्टेंट पीआईबी देख सकते हैं, इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स डेली का आप देख सकते हैं। वो जो इंपॉर्टेंट करंट होगा, जो एग्जाम में आने लायक होगा, बहुत सी चीज़ों को नहीं दिया जाता है, जैसे संख्या यही नहीं बढ़ा रही, कंटेंट पर बढ़ा काम किया जा रहा है। साथ ही विभिन्न प्लेटफॉर्म पर आप देख सकते हैं, इस पर विजिट एक बार ज़रूर कीजिए। टेस्टिमोनियल को देखिए कि हमारा विज़न क्या है, विज़न को देखिए, विज़न में हम क्या ला लेकर आए हैं, विज़न किस रूप से महत्वपूर्ण है yukti ias का, वो आप लोग जाके देखिए, एक बार विजिट जरूर कीजिए। इनरोल होना या ना होना अलग बात है, आप हमसे जुड़िए, एक बार देखिए, विजिट एक बार ज़रूर कीजिए। मैं रिक्वेस्ट कर रहा हूँ आप सभी लोगों से, एक बार विजिट Website पर जाके कीजिए, गूगल प्ले से स्टोर ऐप को डाउनलोड ज़रूर कीजिए, ताकि बहुत सी चीज़ों को आप लोग सीख सकें, क्योंकि ये नया प्रयास किया गया है आप लोगों के लिए। चलिए दूसरा प्रश्न देखते हैं। दूसरा प्रश्न क्या है, भारत का औसत समुद्री तल का मापन निम्नलिखित में से किस स्थान से किया जाता है? तो ये सब प्रश्न अगर आपसे पूछा जाता है तो आप लोग ध्यान रखिए कि प्रश्न का नेचर क्या है, प्रश्न का तकनीकी सवाल क्या है, किस रूप से वो पूछ रहा है। देखिए यहाँ प्रश्न पूछा गया औसत समुद्र तल का मापन कहाँ से किया जाता है निम्नलिखित दिए गए स्थानों में से। तो ऑप्शन क्या है, Kolkata, New Delhi, option C Mumbai, option D Chennai, उपरोक्त में कोई नहीं, एक से अधिक। तो इसका सही उत्तर क्या होगा, ऑप्शन डी। तो आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइए हमारा जो मानक समय है वो कहाँ से मापा जाता है, मानक समय का आकलन कहाँ से किया जाता है वो, और वो किन किन राज्यों से होकर गुजरता है, तो ये आप लोग बताइए मुझे कमेंट बॉक्स में। और कमेंट बॉक्स में आप लोग आंसर ज़रूर दिया कीजिए, ताकि आप लोग का जो क्यूरियोसिटी है इस फिर इसके बाद इस आप लोग जो प्रश्न देने की तकनीक को समझ सके, इसके लिए ये बहुत ज़रूरी होता है कि आप लोग जुड़े रहिए। जब भी वीडियो में बात की जाती है हमारे द्वारा और भी सर के द्वारा पूछा जाता है तो उसके आप लोग आंसर ज़रूर दीजिए। तो चलिए देखते हैं समुद्र तल का जो मापन है, औसत समुद्र का मापन क्यों किया जाता है। भारत का औसत समुद्र तल का मापन चेन्नई किससे किया जाता है। भारत की औसत ऊंचाई कितनी है, 160 मीटर है, 525 फीट है। समुद्र तल से या औसत समुद्र तल के जल के ऊपरी सतह का औसत ऊंचाई का मान होता है, अर्थात सी लेवल जो होता है, सी लेवल ये आपको सी लेवल से माप है, उसकी औसत होता है, इसकी गहराई से लेकर समुद्र की पृथ्वी की ऊंचाई अर्थात हिमालय जो है उसके बीच की जो औसत ऊंचाई है उसको मापा जाता है। इसके बाद इसकी गणना ज्वार भाटे के कारण होने वाले समुद्री सतह के उतार चढ़ाव में लंबे समय तक प्रक्षेपण करने तथा उसका औसत निकालकर की जाती है। इसे समुद्र तल की ऊंचाई एम एस एल में व्यक्त किया जाता है। तो किस रूप से व्यक्त व्यक्त किया जाता है ये भी आपको प्रश्न पूछा जा सकता है। ये क्यों जरूरी है, क्यों मापा जाता है, क्यों ये इंपॉर्टेंट, इसके संबंध में आप लोग जानकारी जरूर रखें। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं अड़तालीसवां, विंध्य श्रेणी की चट्टानों को हम निम्नलिखित में से किस आधार पर पहचान सकते हैं। अगर आप लोग को इस प्रकार के प्रश्न नहीं बनाए हैं तो आप लोग ध्यान रखिएगा कि उसके नेचर से प्रश्न जरूर पूछे जाते हैं, किस प्रकार के प्रश्न होते हैं। पर आपसे यह प्रश्न अभी तक नहीं पूछा गया है कि अगर कोई चट्टान है तो हम किसी काल के चट्टान को कैसे पहचानेंगे कि यह उस काल का या किस प्रकार के चट्टान है। तो यहाँ पर प्रश्न पूछा गया है विंध्यन श्रेणी की चट्टानें निम्नलिखित अगर हमें मिल जाए, अगर हम कहीं जा रहे हैं रास्ते में ट्रेन से या गाड़ी से अपना ट्रेवल कर रहे हैं तो आपके रास्ते में कोई पर्वत श्रेणी मिलती है, कोई बोलता है विंध्यन श्रेणी है, कोई बोलता है सतपुड़ा श्रेणी है, तो कैसे आप पहचानिए कि यह किस किस प्रकार के चट्टाने हैं। तो इसमें पहचान करने का आधार आप लोगों को देखिए, विंध्यन श्रेणी की चट्टानों को हम निम्नलिखित किस आधार पर, वह जीवाश्म रहित होता है चट्टाने होगा, आगन आगन्य चट्टाने होगा, या लाल बलुआ पत्थर का चट्टान होगा, या कुड़प्पा श्रेणी की चट्टानें होंगी, उपरोक्त में कोई नहीं, एक से अधिक। तो इसके लिए क्या आप लोगों का आपको लाल बलुआ पत्थर की जो प्रकृति उसको में दिखने को देखने को मिलेगी, महत्वपूर्ण होता है, इंपॉर्टेंट है, तो इसलिए आपको यह वर्गीकरण कर देगा। विंध्यन श्रेणी की चट्टानें मुख्यतः जीवाश्म युक्त अवसादित संरचना वाली चट्टानें होती है, जिसे हम बलुआ बाल बलुआ पत्थर के नाम के से भी जानते हैं। विंध्यन श्रेणी की चट्टानें चूना पत्थर के गुणों से युक्त होती है। तो आपको यह आपको यहाँ पर ध्यान देने वाली बात है। यहाँ पर एक जीवान जीवाश्म रहित भी बोला गया चट्टाने, अगर यहाँ युक्त होता तो आपको यह ऑप्शन ई में चला जाता, ऑप्शन ई बन जाता इसका सही उत्तर, पर यहाँ पर रहित किया गया है तो इसलिए ऑप्शन सी ही होगा। तो आप लोग इस सब चीज़ों पर ध्यान दीजिए, bpsc कितना प्रश्नों को मोटिवेट करती है, किस रूप से आप लोग को ट्रिकी ट्रिकी रूप से फंसाएगी, तो ये सब चीज़ें आप लोग आप लोग करिए। हाँ, ये बार कोड के संबंध में कुछ जानकारी आप लोग को होनी चाहिए। ये बार कोड आप लोग गूगल गूगल जो आप लोग का है, गूगल से आप लोग स्कैनर जो होता है उसका स्कैन करके डायरेक्ट हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हैं। उसके लिए कुछ करना नहीं है, बस गूगल पर स्कैन को ओपन करना, स्कैन को ओपन करते ही आप लोग हमारे चैनल से जुड़ जाइएगा। यहाँ कोई लिंक की व्यवस्था, लिंक सारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए रहते हैं, आप वहाँ से भी आप काम करा सकते हैं, कर सकते हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपको नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं क्या है, थोड़ा जूम कर दूँ मैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मेसोजोइक काल के प्रमुख चट्टानों को निम्नलिखित किस नाम से जानते हैं? मेसोजोइक काल से ये वर्गीकरण विभिन्न कालखंडों में किया गया है। इस पर विशेष प्रश्न पूछा जाता है, बार बार प्रश्न पूछा जाता है। तो इसमें कौन सा नाम से जानते हैं? बेसाल्ट चट्टान से जानते हैं, गोंडवाना चट्टान से, धारवाड़ चट्टान से या आग्नेय चट्टान से? उपरोक्त में कोई नहीं, एक से अधिक। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? बेसाल्ट चट्टान के रूप में हम उसे जानते हैं मेसोजोइक काल से। तो यह क्या चट्टान, यह कहाँ पाया जाता है, इसके संदर्भ में देखते हैं सॉल्यूशन क्या है। बेसाल्ट चट्टान निर्मित दक्कन क्षेत्र के ट्रेप का निर्माण मेसोजोइक काल में किया होता है। मेसोजोइक काल होता है उसमें किया किया गया है, जिसका विकास गुजरात, काठियावाड़ा जो काठियावाड़ा प्रायद्वीप है, कर्नाटक के बेंगलुरु मैसूर पठार जो है, उसके बाद आंध्र प्रदेश, तेलंगाना पठार, छोटा नागपुर, राजमहल पर्वत क्षेत्र, तमिलनाडु के कोयम्बटूर मदुर पठार। अर्थात आप देखिए यहाँ मैप में देखिए, मैप में आप देखिएगा, आप बात कर रहा है काठियावाड़ा क्षेत्र का, गुजरात का काठियावाड़ा क्षेत्र, यहाँ आपको मिलेगा गुजरात का काठियावाड़ा क्षेत्र, बेंगलुरु और मेरठ मेरठ का जो क्षेत्र है ये आपको मिलेगा, तमिलनाडु का क्षेत्र इधर मिलेगा, कोयम्बटूर क्षेत्र में आपको तो राजमहल का ट्रिप जो है टोटल ना छोटा नागपुर क्षेत्र का आपको यहाँ मिलेगा। तो देखते भारत के विभिन्न क्षेत्रों में इसका मेसोजोइक काल का आपको चट्टानों का वर्गीकरण मिलेगा देखने को। नेक्स्ट देखते हैं प्रश्न क्या है।
नेक्स्ट है मैकाले श्रेणी की चोटी सर्वोच्च चोटी निम्नलिखित में से कौन है? तो आप लोग ध्यान रखिएगा यहाँ पर सर्वोच्च विभिन्न विभिन्न जो श्रेणियां हैं भारत में मैकाले चोटी जो है उससे आपको उसकी सबसे ऊंची चोटी आपसे पूछ सकता है। हिमालय की चोटी पूछ सकता है, हिमालय की चोटी पूछ सकता है, मैकाले की पूछ सकता है, मैकाले के बाद सतपुड़ा की भी पूछ सकता है, छोटा नागपुर पठार का भी कुछ सर्वोच्च चोटियां हैं उसको भी आपको पूछ सकता है। तो इस प्रकार से आपको प्रश्न पूछे जा सकते हैं, तो आप लोग ध्यान रखिए सर्वोच्च चोटियाँ जो होती हैं तो उनको आप लोगों को ध्यान में रखना है। तो सबसे पहले ऑप्शन में देखते हैं धूपगढ़, दूसरा अमरकंटक, तीसरा जोबरहिट और इसके बाद टीकमगढ़। तो ये सभी कहीं ना कहीं सर्वोच्च चोटियां हैं, तो आप लोगों को ध्यान में रखना। ये चोटियां आप लोग सर्च कर लीजिएगा। आप लोग धूपगढ़ किसकी किसकी है सर्वोच्च चोटी, जो जोबट हिल किसकी है, टीकमगढ़ किसकी है। तो इसका ऑप्शन क्या होगा, बी ऑप्शन सही उत्तर होगा अमरकंटक। तो अमरकंटक के क्षेत्र में देखते हैं क्या अमरकंटक है। अमरकंटक मैकाले श्रेणी की सर्वोच्च चोटी है जो कि दस सौ कितना है, दस सौ पैंसठ मीटर। देखिए बहुत से जगह किताब में इसकी ऊंचाई के संबंध में कुछ मिस आपको मिसमैच होगा, कहीं आपको दस सौ दस सौ बासठ मिलेगा, कहीं दस सौ बेरासी मिलेगा, दस सौ बेरासी मिलेगा। तो ये एन सी ई आर टी से वेरीफाई किया हुआ है दस सौ दस सौ पैंसठ। तो आप लोग ध्यान से जो भी यहाँ पर सोर्स दिया जाता है वहाँ पी आई बी से दिया जाएगा, एन सी ई आर टी से सोर्स दिया जाएगा या गवर्नमेंट साइट के वेबसाइट से ही दिया जाएगा। मिसलिए जो भी प्रश्न आपको आंकड़े दिए जाएंगे तो आप लोग निश्चित होकर तैयारी कीजिए। यहाँ मिसमैच अगर नहीं हो रहा है आप लोग कहीं नोट से तो उससे आप लोग मॉडिफाई कर ले। आप लोग मेरे फेसबुक अकाउंट अगर यूज करते हैं देखते होंगे तो मैं बार बार किसी रॉन्ग को किसी बुक के या किसी मैगजीन के अगर रॉन्ग रॉन्ग कोई इन्फॉर्मेशन दिया हो उसे मैं वहाँ पर अपडेट करता हूँ, अपने टेलीग्राम चैनल पर अपडेट करता हूँ। इसीलिए आप लोग ध्यान से रखिए कि अगर कोई प्रश्न आपको कहीं सोर्स अगर गलत नज़र आता है, वेरीफाई नहीं हो रहा है, तो यहाँ का जो सोर्स होगा वो वेरीफाई सोर्स है, तो आप लोग उसे अपने अपने सोर्स से करेक्ट कर लें, उसे सुधार लें। इसलिए आप लोग ध्यान से पढ़िए, ध्यान से देखिए। यहाँ बहुत बेहतर तरीके से काम किया जा रहा है, सोर्स को लेकर, सारे मटेरियल को लेकर सभी विस्तृत रूप से काम किया जा रहा है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, मैकाले श्रेणी की मुख्यतः सतपुड़ा श्रेणी का एक भाग है। यह किसका है? सतपुड़ा श्रेणी का। तो सतपुड़ा श्रेणी में अगर पूछा जाए तो सतपुड़ा श्रेणी का भी आप लोग बताइए कमेंट बॉक्स में सर्वोच्च शिखर कौन सा है, सर्वोच्च चोटी कौन सी है। ये तो मैकाले श्रेणी की बात की गई, अब सतपुड़ा की भी बात बताइए कि आप इसमें सर्वोच्च चोटी इसमें से कौन है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं इसमें क्या है। सतपुड़ा श्रेणी का विस्तार गुजरात से लेकर मध्य प्रदेश, मध्य आपको मैप में देखिए, आपको गुजरात से लेकर, गुजरात यहाँ पर आपको है, यहाँ पर गुजरात है, ठीक है, गुजरात यहाँ से है, यहाँ से लेकर आपको कहाँ से मध्य मध्य से मध्य से लेकर महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़, छोटा नागपुर पठार तक है। तो महाराष्ट्र बगल में है, यहाँ से लेकर आपको कहाँ तक जाएगा, छोटा नागपुर पठार तक जाएगा। तो छोटा नागपुर पठार झारखंड के एरिया जो एरिया है यहाँ तक आप लोग आएगा, गुजरात से स्टार्ट होगा। तो ये आपको सतपुड़ा की श्रेणी आपको इस रूप से देखने को मिलेगी। चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्या है। नेक्स्ट है कोको स्ट्रेट, अर्थात स्ट्रेट वो क्षेत्र होता है जो दो दो स्थलों को जोड़ता है समुद्री क्षेत्र में। तो स्ट्रेट पूछा गया प्रश्न यहाँ से स्ट्रेट के संबंध में देखते हैं। कोको स्ट्रेट क्या है? कोको स्ट्रेट निम्नलिखित में से कहाँ स्थित है? तो आप लोग सबसे पहले भारत के आसपास जो भी स्ट्रेट है, जैसे आपको श्रीलंका के पास स्ट्रेट मिलेगा, म्यांमार के पास मिलेगा, आपको खंभात की खाड़ी में मिलेगा कुछ, उसके बाद अंडमान निकोबार क्षेत्र में मिलेगा, और आपको यहाँ पर बगल में हमारे पड़ोसी इंडोनेशिया क्षेत्र में है, वहाँ से आप लोग जो भी स्ट्रेट है उसको अच्छे तरीके से पढ़ लें, याद कर लें, क्योंकि यहाँ से प्रश्न बार बार पूछे जाते हैं। तो चलिए देखते हैं। कोको स्ट्रेट उत्तरी अंडमान, सॉरी इसका पहले देख लूँ मैं ऑप्शन क्या क्या है। ऑप्शन इसका देख लेते हैं, पूर्वी अंडमान, मध्य अंडमान, दक्षिणी अंडमान, उत्तरी अंडमान। तो अंडमान की जब हम बात करते हैं मैप में अंडमान की, सॉरी यहाँ पर एक सेकेंड, जब हम मैप में अंडमान की बात करते हैं तो अंडमान निकोबार द्वीप सब कहाँ है? यहाँ पर है। ये आपको तो लक्षद्वीप आपको यहाँ है, लक्षद्वीप इधर है। तो अंडमान निकोबार का देखिए यहाँ पर आपको दो वर्गों में इसका वर्गीकरण किया गया है, ये पूर्वी या मध्य, यहाँ पर ये आपको अंडमान हो गया, उत्तरी और दक्षिणी हो गया, उसके बाद पूर्वी, पश्चिमी और मध्य इसको माना जाता है अंडमान को, अंडमान को। तो इसी के आधार पर आपको प्रश्न यहाँ पूछा गया है। तो कहाँ पर है? पूर्वी अंडमान में, अर्थात पूर्वी तट पर है, मध्य अंडमान में अर्थात मध्य मध्य अंडमान में है, या दक्षिणी अंडमान में है, आपको दक्षिणी अंडमान में या उत्तरी अंडमान में, कहाँ पर ये कोको स्ट्रीट है। तो इस प्रकार के ट्रिकी प्रश्न आपको bpsc पूछ सकता है, आप लोग ध्यान रखिए, क्योंकि आपको यह पूछा गया है कोको स्ट्रीट, कोको स्ट्रीट अंडमान के किस क्षेत्र में पाया जाता है, तो आपको यहाँ से प्रश्न देखने को मिलेंगे। तो यह कहाँ पाया जाता है? यह आपको कोको स्ट्रीट उत्तरी अंडमान अर्थात ऊपरी जो अंडमान है आपको वहाँ पर इस क्षेत्र में पाया जाता है। तो यह क्या करता है? यह अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह को, यह अंडमान और निकोबार द्वीप समूह को दोनों को मिलाकर अंडमान निकोबार बोला जाता है। तो अंडमान इसको बोला जाता है, निकोबार इसको बोला जाता है। तो अंडमान निकोबार द्वीप समूह को यह बंगाल की खाड़ी के समूह से अलग करती है, अर्थात ऊपरी और उत्तरी और दक्षिणी को अलग करता है, बीच वाला जो मैं मध्य का बात बोल रहा था वो अलग करता है। अंडमान और निकोबार द्वीप समूह बंगाल की खाड़ी में स्थित 836 छोटे बड़े समूहों को मिलकर, आप यहाँ ध्यान रखिएगा यह करेक्शन करेक्ट है। यहाँ अंडमान निकोबार अंडमान निकोबार द्वीप समूह केंद्र शासित प्रदेश का यूटी का जो वेबसाइट है वहाँ से लिया गया है। बहुत से बुक में इसके संबंध में आंकड़े गलत दिए गए हैं, आप लोग इसे सुधार लीजिए।
क्योंकि यह आंकड़ा अंडमान निकोबार द्वीप समूह के वेबसाइट जो के साथ यूटी प्रशासन का जो वेबसाइट है वहाँ से लेकर दिया गया है। तो यह संख्या आप लोग जहाँ भी देख रहे हो आप लोग सुधार ली। इसके संबंध में मैं फेसबुक और टेलीग्राम पर अपडेट पहले भी किया था, तो आप लोग ध्यान रखिएगा, जो भी आंकड़ा यहाँ दिए जाते हैं वो 100% सिक्योरिटी के साथ दिए जाते हैं। जब तक आंकड़ा का वेरीफाई नहीं किया जाता ऑथेंटिक सोर्स से, वो आप लोगों को सब आप लोगों को दिया ही नहीं जाएगा। तो सबसे पहले आप लोग इस चीज़ को ध्यान रखिए। चलिए नेक्स्ट प्रश्न, नेक्स्ट इसमें क्या है, यह 10 डिग्री उत्तरी अंडमान के द्वीप को निकोबार द्वीप से अलग करता है। तो प्रश्न यहाँ से भी पूछे जाते हैं कि 10 डिग्री, 10 डिग्री कहाँ है, तो यह उत्तरी अंडमान और निको उत्तरी अंडमान द्वीप को निकोबार द्वीप से अलग करता है यह 10 डिग्री चैनल। तो आप लोग को इस संबंध में आप लोग देखना है, आंकड़ा आप लोग ज़रूर सुधार लीजिएगा। जो भी आंकड़ा आप लोग के पास अंडमान निकोबार के संबंध में है, तो जो भी सोर्स आप लोग यूज कर रहे हैं, महेश वर्णमाल हो, एनसीईआरटी हो, एनसीईआरटी देख लीजिएगा। एनसीईआरटी में थोड़ा सा मैं सर्च करा था उसमें नहीं मिला था, आप लोग एनसीईआरटी भी देख लीजिएगा। अगर एनसीईआरटी में डाटा कम दिया है तो आप लोग वेरीफाई कर लीजिएगा, क्योंकि यूटी प्रशासन अगर दिया हुआ है अंडमान निकोबार का वो सही माना जाएगा, ना कि कोई और सोर्स। चलिए नेक्स्ट है, नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं क्या है। नेक्स्ट है आपको प्रश्न यहाँ नेक्स्ट है, लक्षद्वीप एक उष्णकटिबंधीय जलवायु है, इसका औसत तापमान कितना डिग्री सेल्सियस होगा। तो यहाँ पर प्रश्न देखिए, आपको उष्णकटिबंधीय चक्र जलवायु जो होगा उससे संबंधित प्रश्न है, पर यहाँ नाम दे दिया गया लक्षद्वीप का। तो आप कंफ्यूज मत होइए कि लक्षद्वीप पूछ दिया तो हम लोग कैसे बताएंगे कि इसका तापमान तापमान कितना होगा, इसका हीट टेम्परेचर कितना होगा या या तापमान तापांतर कितना होगा। तो आप इसो इस चीज़ को समझिए कि bpsc आपको इस प्रकार से भी फंसा सकती है, किसी जगह का नाम दे देगी पर उस जलवायु का नाम ज़रूर बताएगी। तो जलवायु के नाम से ही आप उसके टेम्परेचर को वर्गीकरण कीजिए, क्योंकि कोई भी कोई भी स्टूडेंट कोई भी टीचर ये नहीं बता सकता है कि मुंबई का मुंबई का टेम्परेचर औसत कितना होता है, शिमला का कितना होगा, अर्थात हर जगह का लोकेशन का आप लोग नहीं बता सकेगा, पर उस जलवायु का औसत लोकेशन उसे ज़रूर पता होता है। तो इसके संदर्भ में आप लोग वर्गीकरण कीजिएगा। तो यह प्रश्न इस प्रकार से bpsc पूछ सकती है और कोई भी आयोग रहे, यो किसी भी स्टेट का हो, इस तरह प्रश्न पूछता है, उसका हक बनता है कि आपको ट्रिकी रूप से प्रश्न पूछे। तो चलिए अब इसका सही उत्तर देखेंगे। औसत तेईस डिग्री होगा या सत्ताईस डिग्री होगा, तीस डिग्री होगा, बत्तीस डिग्री होगा। तो यह क्या होगा, यह आपको ऑप्शन बी सत्ताईस डिग्री होगा। एक सेकंड, सत्ताईस डिग्री होगा इसका आंसर, क्योंकि उष्णकटिबंधीय जलवायु का औसत तापमान सत्ताईस डिग्री से सत्ताईस डिग्री के आसपास होता है। तो इसलिए ये प्रश्न आपको उस रूप से देखने को मिलेंगे। तो लक्षद्वीप के संबंध में देखते हैं, उष्णकटिबंधीय जलवायु होता है, इसका इसका औसत तापमान सत्ताईस डिग्री सेल्सियस है और, और अप्रैल से मई बत्तीस डिग्री के औसत होगा। तो सत्ताईस से लेकर बत्तीस डिग्री के आसपास आपको यह टेम्परेचर मिलेगा। तो यह उष्णकटिबंधीय जलवायु का वर्गीकरण आपको देखने को मिलेगा इस प्रकार से ही।
चलिए, अब आमतौर पर जब नम जलवायु सुखद होता है, जिन ये उष्णकटिबंधीय का गुण बता रहा है, बताया जा रहा है। जून अक्टूबर से दक्षिण पश्चिम मानसून का आपको यहाँ पर लक्षद्वीप में यह देखने को मिलता है। औसत वर्षा सक्रिय होगा। फिर सब सापेक्ष आर्द्रता इसकी कितनी होगी, सत्तर से पचहत्तर डिग्री होगी, पचहत्तर प्रतिशत होगी, सॉरी पचहत्तर में आर्द्रता नापा जाता है। और इसके लक्षद्वीप का जो दक्षिण से उत्तरी वार्षिक वार्षिक वर्षा है वो घटती जाती है। औसतन यह क्या होता है, औसतन 80 से 90 दिन की बरसात होती है। तो आप उष्णकटिबंधीय क्षेत्र की क्षेत्रों का वर्गीकरण अब देखेंगे तो इसी प्रकार का औसतन मिलेगा। तो आप लोग ध्यान रखिएगा इन सब चीज़ों को, इन सब ये इस प्रकार के भी प्रश्न आपसे पूछे जा सकते हैं। नेक्स्ट आपको है, नेक्स्ट आपको यहाँ तिरपन में शिवालिक के गिरिपाद प्रदेश सिंधु नदी के तीस्ता नदी तक विस्तृत है। निम्नलिखित में क्या, क्या है या कहाँ तक क्या कहा जा सकता है, इसके संबंध में प्रश्न है। शिवालिक के गिरिपाद में सिंधु नदी तीस्ता नदी के विस्तृत क्षेत्र है, जिसे क्या कहा जाता है, तो डेल्टा कहा जाता है, खादर कहा जाता है, बांगर कहा जाता है, भाबर कहा जाता है। तो इसका सही उत्तर क्या होगा, उसका सही उत्तर भाबर कहा जाता है। तो ये क्या है, शिवालिक के गिरिपाद प्रदेश में सिंधु नदी तीस्ता नदी तक विस्तृत क्षेत्र को भाबर कहा जाता है, जो हिमालय हिमालय एक सेकेंड और जूम कर दूं, हिमालय नदियों द्वारा लाई गई कंकड़ पत्थर बजरी आदि के जमाव से निर्मित होता है। तो आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइए डेल्टा क्षेत्र की का मुख्य विशेषता क्या है, खादर क्षेत्र का क्या है, बांगर का क्या है। और यहाँ भाबर पूछा गया, जहाँ पर कंकड़ पत्थरों क्षेत्र को बनाया जाता है, लाया जाता है नदियों द्वारा, उस क्षेत्र को भाबर कहा जाता है। तो आप लोग उसका वर्गीकरण कमेंट बॉक्स में बताइए। इस क्षेत्र की चौड़ाई लगभग समानता आठ से दस किलोमीटर तक है। हालांकि यह क्षेत्र कृषि योग्य नहीं होता है। कैसे होगा, कंकड़ पत्थर यहाँ बजरी पाई जाएगी तो फिर भी इस कृषि के विभिन्न तकनीकों का प्रयोग कर इन क्षेत्रों को कृषि योग्य बनाया गया है। तो यह नया तकनीक अपनाया जाता है। इसमें उच्च उत्तरी मैदान के उच्च भूमि जो पुरानी जलोढ़ मृदा से निर्मित होती है उसे बांगर कहा जाता है, जबकि जो उत्तरी भारत की मैदानी की निचली भूमि है तो उसे नवीन जलोढ़ कहा जाता है। इसे खादर या या आपको काप मिट्टी भी, सॉरी यहाँ काम में हो गया, यहाँ काप आप लोग पढ़िएगा, कुछ एरर मिस्टेक हुआ है कंप्यूटर कंप्यूटर में, थोड़ा सा उसे सुधार सुधार किया जा रहा है, थोड़ा सा इसमें कोऑपरेट कीजिए। खादर क्षेत्र का बढ़ा हुआ विस्तृत भाग डेल्टा कहलाता है। तो यहाँ पर आप लोग काप देख लीजिएगा, थोड़ा सा एरर है। और खादर क्षेत्र का बढ़ा हुआ विस्तृत भाग को क्या कहा जाता है, डेल्टा कहलाता है या डेल्टा कहा जाता है। तो चलिए इस सबसे संबंधित नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। चौवन में नेक्स्ट प्रश्न क्या है, फिफ्टी फोर में क्या पूछा गया था, सिंधु सागर दोआब क्षेत्र से निम्नलिखित किस नदी तंत्र में विकसित हुई है, किस नदी तंत्र में हुआ सिंधु सागर दोआब क्षेत्र, तो यह कहाँ हुआ है, इसके संदर्भ में प्रश्न पूछा गया। तो रावी के और सिंधु नदी में चिनाव या सिंधु नदी और चिनाव के जो दोआब क्षेत्र उसमें, सतलज, ब्यास। आपको प्रश्न में ऑप्शन ई जो उपरोक्त में कोई एक से अधिक, तो इसका सही उत्तर क्या होगा? इसका सही उत्तर चिनाव होगा। चिनाव के संदर्भ यूपीएससी इस बार प्रश्न पूछी थी इस नदी तंत्र से, तो आपको ध्यान में रखना है, प्रश्न यहाँ से बनते हैं, इस प्रकार के भी प्रश्न पूछे जा सकते हैं। दो नदियों के बीच स्थित दोआब कहा जाता है, ये सभी लोग जानते हैं। जो जो दो क्षेत्रों के बीच का जो स्थित होता है वो दोआब होता है, जिनमें सिंधु सागर क्षेत्र का विकास झेलम, चिनाव, सिंधु की नदी प्रवाह को, अगर यहाँ पर आपको झेलम दिया रहता तो आपको ऑप्शन ई चला जाता। तो ध्यान रखिएगा, जब तक हंड्रेड परसेंट श्योर ना हो प्रश्नों का उत्तर देने में आप लोगों को कठिनाई उत्पन्न होगी, तो ये सब चीज़ों को ध्यान रखिएगा। सिंधु तथा उसके सहायक नदी क्षेत्र विभिन्न दोआब का विकास हुआ, जिसका विस्त दोआब का निर्माण अर्थात विस्त इसका नाम भी दिया जाता है, इसका नामकरण और भी है, ब्या ब्यास और सतलज नदी के प्रवाह क्षेत्र में हुआ है। तो आप लोग जिसमें देखिए विस्त कहाँ हुआ है, विस्त आपको इसी का आगे बढ़ के अगर कहा जाता है या दोआब क्षेत्र, तो निर्माण ब्यास और सतलज नदी के पास होगा तो उसे विस्त बोला जाता है। पर सिंधु सागर दोआब का कहाँ होता है? चिनाव के पास होता है। तो ये सब चीज़ें आप लोग देख लीजिएगा। जबकि बा जबकि आपको बारी दोआब क्षेत्र का निर्माण ब्यास और रावी नदी के बीच होता है। तो आप लोग कौन कौन से दोआब की बात की जा रही है? सिंधु और सागर पूछा जाए तो सिंधु और चिनाव के बीच। उसके बाद विस्त का अगर विस्त दोआब की बात की जाए तो ब्यास और सतलज नदी के पास। और उसके बाद एक और भी है बारी दोआब क्षेत्र का निर्माण पूछा जाए तो ब्यास और रावी नदी के तट पर यानी उसके प्रवाह क्षेत्र में होता है। तो आपको दोआब क्षेत्र से विभिन्न दोआब क्षेत्र जो भारत में विकसित है उससे आपको प्रश्न आपको पूछे जाएंगे, आप लोग ध्यान से पढ़ते रहना। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। पचपनवा नंबर प्रश्न क्या है? न्यून वर्षा वाले क्षेत्र निम्नलिखित में कौन क्षेत्र शामिल नहीं है? तो आप लोग ध्यान रखिए, न्यून वर्षा वाले क्षेत्र पूछ रहा है, अगर नहीं पूछे तो और बेहतर तरीके से प्रश्नों को ध्यान से देखना, क्योंकि ऑप्शन ही पहले से ही नहीं के फॉर्मेट में होता है, तो आप लोग ध्यान से पढ़िए जब नहीं प्रश्न में पूछे तो। चलिए देखते क्या है। हर पंजाब में, हरियाणा में, कच्छार घाटी में, पूर्वी राजस्थान में, उपरोक्त में कोई नहीं एक से अधिक। तो इसमें ऑप्शन क्या होगा? उसका सही उत्तर होगा कच्छार घाटी। यह कहाँ है, क्या है, इसके संदर्भ में देख लेते हैं। पंजाब, हरियाणा, जम्मू कश्मीर, पूर्वी राजस्थान, पश्चिमी उत्तर प्रदेश, दक्कन के पठार न्यून क्षेत्रों में शामिल किया जाए, जहाँ औसत वर्षा कितना होता है पचास से पचास से सौ सेंटीमीटर के बीच होगा। जबकि कच्छार घाटी मणिपुर, बिहार, झारखंड, गंगा के मैदान आदि क्षेत्रों में वर्षा क्षेत्रों में शामिल किया जाता है, जहां वर्षा 100 से 100 सेंटीमीटर के आसपास होती है, के बीच होती है। इसके बाद पश्चिमी उत्तर प्रदेश, दक्कन पठार न्यून वर्षा वाले क्षेत्रों में शामिल है, जहां 50 से 100 सेंटीमीटर के बीच वर्षा होती है। जबकि कछार घाटी में मणिपुर, बिहार, झारखंड, गंगा में यह सेंटीमीटर तक होता है, 100 सेंटीमीटर। तो ध्यान रखिएगा, 100 से 200 सेंटीमीटर के बीच वर्षा क्षेत्र वाले कौन है, 50 से 100 सेंटीमीटर वाले प्रश्न। यहाँ से एक प्रश्न और आप लोग को बन सकता है, दिए गए क्षेत्रों में सबसे नमी, सबसे अधिक या सबसे न्यून वर्षा किन क्षेत्रों में होता है? तो आप लोग को ये भी प्रश्न पर ध्यान देना है, किन क्षेत्रों में, निम्नलिखित में से किन क्षेत्रों में दिए गए स्थानों में न्यून वर्षा का क्षेत्र है। तो पंजाब, हरियाणा, कच्छार, पूर्वी राजस्थान। तो आपको प्रश्न ऐसे भी पूछे जा सकते हैं, तो इस प्रकार भी प्रश्न आप लोगों को ध्यान में रखना चाहिए। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं क्या है। सक्रिय ज्वालामुखी का प्रमुख उदाहरण क्या है, कौन है, निम्नलिखित में कौन है, कौन सा दिए गए ऑप्शन में सक्रिय ज्वालामुखी का उदाहरण है। तो सक्रिय ज्वालामुखी कौन होता है? तो वो होता है जिसमें, जिसमें आपको लावा या विस्फोट होने का पहले कभी हुआ है या होने की संभावना, उसे सक्रिय ज्वालामुखी के रूप में जाना जाता है। तो इसका ऑप्शन देख लेते हैं, मोनालोआ, दूसरा विसुवियस, फ्यूजियामा, एंकोगुआ। और कमेंट बॉक्स बताइए ये सब कहाँ कहाँ है, आप लोग जल्दी फटाफट बताइएगा। उसके बाद देखते हैं इसका सही उत्तर क्या होगा, मोनोलोवा होगा। मोनालोआ सक्रिय ज्वालामुखी का महत्व प्रमुख उदाहरण है जो कि हवाई द्वीप। हवाई द्वीप कहाँ है, आप लोग किस महाद्वीप में है ये आप लोग बताइए, इसका लोकेशन, एग्जैक्ट लोकेशन कहाँ है हवाई द्वीप का, ये बहुत ही महत्वपूर्ण है यह द्वीप, तो आप लोग ध्यान से हम लोग कमेंट बॉक्स में बताइए। विसुवियस, फ्यूजियामा, नारकोडम आदि सुसुप्त या प्रसुप्त ज्वालामुखी, जहां संभावना है कि आपको उस, जो इस तर, इस तरह के ज्वालामुखी विस्फोट के कारण बन सकते हैं। जबकि वह एंकोगुआ गति शांत या मृत ज्वालामुखी, यहाँ ज्वालामुखी है पर यह कभी अभी तक या फ्यूचर में यहाँ विस्फोट होने का कोई संभावना नहीं है, इसलिए शांत या मृत ज्वालामुखी, ज्वालामुखी का वर्गीकरण किया जाता है। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। नेक्स्ट प्रश्न, निम्नलिखित में से किस वनस्पति के साक्ष्य के आधार पर भारत, दक्षिण अफ्रीका, ऑस्ट्रेलिया आदि क्षेत्रों में अतीत का एक स्थल खंड माना जाएगा? अर्थात आप पेंजिया का नाम सुने होंगे, जो भी ज्योग्राफी पढ़ रहे हैं, पेंजिया एक, एक समय ऐसा था जब सभी महाद्वीप जो भी सात का वर्गीकरण महाद्वीप में करते हैं, सभी एक दूसरे से जुड़े हुए थे, सभी एक दूसरे से जुड़े थे। उत्तरी अमेरिका, दक्षिणी अमेरिका, यूरोप, एशिया, ऑस्ट्रेलिया सभी अभी एक दूसरे से जुड़े हुए थे। तो उस वर्गीकरण के बाद जब अलग हुआ भारत, दक्षिण अफ्रीका, ऑस्ट्रेलिया, अर्थात यहाँ पर देखिए तीन देशों की बात की जा रही है, अर्थात एशिया, एशिया भारत एशिया में पड़ता है, अफ्रीका दक्षिणी अफ्रीका यानी अफ्रीका महाद्वीप में पड़ता है, ऑस्ट्रेलिया एक महाद्वीप अलग है। तो इन तीनों द्वीप का अगर वर्गीकरण किया जाए एक स्थल खंड में था, तो उस कौन सा साक्ष्य आपको ऐसा दिए गए साक्ष्य है जिसमें से आप देखने के बाद ये बता देंगे कि ये तीनों द्वीप एक समय में स्थल खंड से जुड़े थे, हम कैसे जानेंगे? तो बहुत से ऐसे साक्ष्य हमें प्राप्त हुए हैं जिसके आधार पर अब यहाँ है तो आपको यूरोप से पूछ सकता है, दक्षिण अफ्रीका से पूछ सकता है, या उत्तरी अमेरिका दक्षिणी अफ्रीका से भी पूछ सकता है। ऐसा कौन सा साक्ष्य है जिसमें एशिया अर्थात देश का नाम दे देगा, एशिया के किसी देश का नाम दे देगा, उसी पर अफ्रीका के किसी देश का नाम दे देगा, ऑस्ट्रेलिया का देगा। तो कौन सा ऐसा साक्ष्य है जिसके आधार पर इनका वर्गीकरण स्थल खंडन एक था माना जाएगा? तो यह आप लोगों को ध्यान से पढ़ लेना है इस स्थल खंडन का साक्ष्य को। यह सभी एनसीईआरटी के बुक में दिया हुआ, आप लोग उसे रट जाइए क्योंकि यहाँ से प्रश्न पूछे जा सकते हैं। तो कौन सा है? मेसोसॉरस है, लेमुर है, ग्लोसोप्टेरिस है, गेरोसो है, गेरोसो। ये सभी जातियाँ प्रजातियाँ पाई जाती है या उसमें से उसका वर्गीकरण है। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? ग्लो, ग्लोसोसेरिस है। उसके, उसके अगर कोई साक्ष्य इससे प्राप्त होते हैं तो यह स्थलखंडन एक माना जाएगा। तो क्या है? यह एक वनस्पति का प्रमाण है, यह एक नाम जिसका वर्गीकरण साइंटिफिक नाम है, इसका वनस्पति का प्रमाण मिलता है किसी भी देश में, तो यह का क्या माना जाता है कि यह, यह तीनों महाद्वीपों में पाया गया है, इसलिए माना गया है वैज्ञानिकों के द्वारा यह कभी एक कालखंड में, किसी एक कालखंड, अतीत के कालखंड में एक महाद्वीप में थे। तो इस तरह आपको प्रश्न पूछा जाएगा। तो इन देखिए प्रश्न छोटा है, इसका एक्सप्लेनेशन भी छोटा है, पर इसके वैल्यू बहुत बड़ा हो जाता है कि कैसे हम इन प्रश्नों को हैंडल करें। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, दो प्रश्न और बच गया है। निम्नलिखित में कौन सा प्लेट प्रशांत महासागरीय प्लेट और एशिया महासागरीय प्लेट के बीच है? तो देखिए प्लेट से भी प्रश्न bpsc में, यूपीएससी में, ये जेपीएससी में, यूपीपीसीएस में, एमपीपीसीएस में पूछे जाते हैं यह प्रश्न। तो प्लेट से वर्गीकरण जो भी है उसके मेन प्लेट, सहायक प्लेट जो भी है, सबेटनी प्लेट है, सभी को आप लोगों को अच्छे अच्छे से देख लीजिएगा। जब क्लास चलेंगे सभी चीज़ों पर विशेष चर्चा की जाएगी। तो पहला प्लेट क्या है? फ्यूजी प्लेट, दूसरा कैरोलिन प्लेट, नाजका प्लेट या फिलीपीन प्लेट। तो आपको प्रश्न यहाँ से आपको देखने को मिलेंगे। तो सही उत्तर क्या होगा? फिलीपीन प्लेट है। यहाँ पर किसकी बात किया जाए? प्रशांत महासागरीय प्लेट और एशिया महासागरीय प्लेट। नाजका प्लेट कहाँ है, ये सब कमेंट बताइए। चारों प्लेट कहाँ कहाँ है आप लोग बताइए कमेंट बॉक्स में। तो फिलीपीन नामक गौण प्लेट प्रशांत महासागरीय प्लेट एवं एशिया महाद्वीप के बीच स्थित फ्यूजी नामक गौण प्लेट है। ऑस्ट्रेलिया का उत्तर पूर्वी स्थित नाजका नामक गौण प्लेट प्रशांत महासागरीय प्लेट और दक्षिणी दक्षिणी अमेरिका के बीच स्थित है, जबकि कैरोलिन नामक गौण प्लेट न्यू गिनी के उत्तर में फिलीपीन और क्या है भारतीय प्लेट के बीच है। तो आप लोग प्लेट का देख लीजिएगा। तो पहला क्या है, गौण प्लेट प्रशांत महासागरीय क्षेत्र और आपको कहाँ पर है, महाद्वीपीय के बीच स्थित है एशिया महाद्वीप के, जबकि फ्यूजी नामक गौण प्लेट कहाँ है, ऑस्ट्रेलिया के उत्तर पूर्वी, ऑस्ट्रेलिया के उत्तर पूर्वी क्षेत्रों में स्थित है और दक्षिणी अमेरिकी प्लेट के बीच है। तो अमेरिका यहाँ है तो आपको यहाँ पर इसके बीच स्थित है, जबकि कैलोरीन नामक प्लेट कहाँ है? न्यू गिनी। न्यू गिनी कहाँ है? और उसके उत्तरी फिलीपीन द्वीप के बीच में स्थित है। तो आपको इस प्रकार से आपको प्रश्न देख लेना है, मैप में देख लीजिएगा। उनसठ, उनसठ क्या है? 59 में प्रश्न है जहाँ से नदी मैदानी क्षेत्रों में प्रवेश करती, तो इस प्रकार से भी प्रश्न आपको पूछे जा सकते हैं। जहाँ से नदी मैदानी क्षेत्र में प्रवेश करती उस क्षेत्र नदी उस क्षेत्र में नदी निम्नलिखित कौन से स्थलाकृति का निर्माण करती है? तो आपको प्रश्न यहाँ से ये भी बन सकता है, जब नदी पहाड़ी इलाकों में आती है अपने उद्गम स्थल से पहाड़ी इलाकों में, तो वो कौन से कलाकृति का निर्माण करती है? मैदानी क्षेत्र में अगर वो चल रही है तो वो कौन से कलाकृति का निर्माण कर सकती है? या फिर जब वो डेल्टाई क्षेत्र में प्रवेश करती है तो वो कौन कौन सी नदी तंत्र में आपके मार्ग में स्थलाकृति का निर्माण कर सकती है। ये सब प्रश्न आपको पूछे जा सकते हैं। तो ऑप्शन देख लेते हैं, क्या विसर्प है, जलोढ़ है, प्राकृतिक तटबंध है, नदी है, उपयुक्त में से कोई नहीं, एक से अधिक। तो इसका सही क्या होगा? जलोढ़ पंख होता है। तो कमेंट बॉक्स में ये बताइए विसर्प कहाँ पर निर्माण होगा, प्राकृतिक तटबंध कहाँ होगा, नदी द्वीप का, का निर्माण कहाँ कहाँ होगा। तो चलिए इसका एक्सप्लेनेशन देंगे। जहाँ नदी मैदानी क्षेत्रों में प्रवेश करती है उस नदी या नदी क्षेत्र को जलोढ़ पंख या पंख नमाज संरचना का निर्माण करती है। ये जैसे पंछी का जो होता है, पंछी का जो पंजा होता है उस प्रकार से यह निर्माण करेगी, तो इसलिए इसका नाम जलोढ़ पंख रखा गया है। इसका क्योंकि पर्वतों से निकलने वाली नदियों अपने साथ लाए गए अवसादों को मैदानी क्षेत्रों में न, न, जो मैदानी क्षेत्र होता है वो फैला देती है, बिखेर देती है, तो इसलिए इसका निर्माण होता है इस कलाकृति का। नदी विसर्प या गोखुर झील का निर्माण क्षैतिज अपरदन के पश्चात मोरदार पर्वत के बहने के कारण होती है, विसर्प का निर्माण होती है। मैदानी क्षेत्रों में प्रवेश करने के दौरान ये भी कलाकृति का निर्माण होता है। तो आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइए, और भी चीज़ें बताई गई है। चलिए लास्ट प्रश्न ज्योग्राफी का, उसके बाद नेक्स्ट सेगमेंट का आज ही सारा अपलोड कर दिया जाएगा, तो आप लोग ध्यान से पढ़िएगा, देखिएगा। और जो भी दिए गए कॉन्टैक्ट नंबर है yukti ias का, फिर टेलीग्राम का, आप लोग सभी का उपयोग कीजिए, वेबसाइट का उपयोग कीजिए, ऐप डाउनलोड कीजिए, दिए गए कॉन्टैक्ट से कॉन्टैक्ट कीजिए, टेलीग्राम क्विज में शामिल होइए। सारे चीज़ों पर आप लोग जो भी युक्ति आप लोगों को प्रोवाइड कराया जा रहा है आप उसका मज़ा लीजिए, उसका एंजॉय के साथ पढ़ते रहिए, उसका उपयोग कीजिए। एग्जाम में आपको इस बार 110 के पार ज़रूर होगा। इसका जो स्लोगन है इस बार युक्ति का, इस बार 110 के पार ये ज़रूर होगा, सारे फॉर्मेट को यूज करते हैं तो। लास्ट क्वेश्चन होता है, डायराइट नामक अंतरिक्ष आग्नेय आंतरिक आग्नेय चट्टानों के मैग्मा में सिलिका की मात्रा निम्नलिखित कितना प्रतिशत होती है? तो आपको प्रश्न देखिए बहुत घुमाया फिराया गया है, पर प्रश्न यहाँ सेम सिंपल सा लॉजिक है। आग्नेय चट्टान के मैग्मा में सिलिका की मात्रा कितनी होगी? तो इसी प्रकार के प्रश्न आपको पूछा जा सकता है। तो या सिलिका की मात्रा के आधार पर भी वर्गीकरण किया जाता है तो आग्नेय चट्टान का। तो इस प्रकार से प्रश्न आपको पूछा जा सकता है। जैसे मान लीजिए 80% अधिक होगा तो उसकी पर, किस प्रकार की प्रकृति का आग्नेय चट्टान होगा, या 55 से 80 तक होगा सिलिका की मात्रा तो वो किस प्रकार की चट्टानें होगी, या 45 से 55 होगी वो किस प्रकार की चट्टानें होगी, या 45% कम मात्रा सिलिका की मात्रा होगी किसी आग्नेय चट्टाने में तो उसको किस रूप से नाम से जानते हैं, ये सब प्रश्न आपको पूछ सकता है। तो इसका सही उत्तर क्या होगा, 55 से 80% अगर होगा किसी आग्नेय चट्टान के सिलिका की मात्रा तो उसे क्या बोला जाता है, उसके डायोराइट नामक आंतरिक आग्नेय चट्टान बोला जाता है। तो इसी प्रकार से आपको प्रश्न पूछा जा सकता है। तो आप लोग इस सबको ध्यान से पढ़िए, जो भी सुविधाएँ दी जा रही है उसका उपयोग कीजिए और हमसे जुड़िए ताकि एक नए प्लेटफॉर्म पर आप लोग बेहतर तरीके से तैयारी कर सके। और इस बार 110 के पार ज़रूर सभी जो भी हमारे yukti ias पर जुड़े हुए हैं उनका 110 से पार ज़रूर जाएगा और इसके लिए कड़ी मेहनत दोनों तरफ से की जा रही है, की जाएगी, तो आप लोग ध्यान रखिए। और इंटरव्यू में जो आप लोग का जो bpsc जो 67 का है, हो सकता है उम्मीद मार्च लास्ट तक या अप्रैल फर्स्ट वीक तक, जैसे सोर्स से पता चल रहा है एग्ज़ाम हो, तो इन सब चीज़ों को ध्यान में काफ़ी समय है, तो लगे रहिए। तब तक के लिए मैं अमर अरविंद आप लोगों से विदा लेता हूँ। जय हिंद, धन्यवाद।